नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से, जो इस वीडियो में आपको हम देने जा रहे हैं। तीन शिक्षक नियोजन इकाइयों के लिए काउंसलिंग आज, काउंसलिंग के लिए दिए गए निर्देश, समस्याएं निदान के लिए पहल, प्रारंभिक शिक्षक नियोजन 2019-20 के तहत सूची में शामिल अभ्यर्थियों की होगी काउंसलिंग, इसका अपडेट दिए। साथ में यहाँ पे ए आई यू से मान्यता प्राप्त विदेशी डिग्री ही शिक्षक नियुक्ति के लिए मान, सामान्य प्रशासन विभाग ने विदेशी डिग्री के विवाद को लेकर जारी किया विशेष आदेश, इसका भी अपडेट देंगे। सत्यापन के आधार पर बनेगी अंतिम मेधा सूची। सात सौ तेरह आवेदन जीप इकाई के माध्यमिक में दो सौ संतावन प्लस टू में आए, औपबंधिक मेधा सूची पर आपत्ति लेने का आज अंतिम दिन। तो पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको हम समझाने वाले हैं। यहाँ देख सकते हैं कि ये खबर गोपालगंज से छप के आ रही है और हिंदुस्तान संवाददाता के द्वारा इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया। इसमें साफ कहा जा रहा है कि तीन शिक्षक नियोजन इकाइयों के लिए काउंसलिंग आज होगी। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं, एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा। जिले के प्रारंभिक शिक्षक नियोजन 2019-20 के लिए तीन पंचायत शिक्षक नियोजन इकाइयों के तहत सोमवार को अभ्यर्थियों की काउंसलिंग होगी। माझा प्रखंड की सिपाहा खास व माझा पूर्वी पंचायत शिक्षक नियोजन इकाई के लिए माधव प्लस टू स्कूल माझा को काउंसलिंग सेंटर बनाया गया। इन सेंटरों पर नियोजन इकाइयों के अध्यक्ष व सचिव की देखरेख में समान विषय वर्ग एक से लेकर पाँच के लिए अभ्यर्थियों की काउंसलिंग होगी। मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी बीओ मांझा और निरीक्षण करने की जिम्मेदारी S S A D P O Ashok Kumar Pandey को दी गई है। जबकि बरौली प्रखंड की हसनपुर पंचायत शिक्षक नियोजन इकाई के लिए प्लस टू स्कूल बरौली को काउंसलिंग सेंटर बनाया गया है। यहाँ भी समान विषय वर्ग से लेकर पाँच के लिए अभ्यर्थियों की काउंसलिंग होगी। नियोजन इकाई के अध्यक्ष व सचिव की देखरेख में काउंसलिंग होगी। इसकी मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी बीओ बरौली और निरीक्षण करने की जिम्मेदारी एमडीएम डीपीओ साहेब आलम को दी गई है। यहाँ पे देख सकते हैं, काउंसलिंग में वे ही अभ्यर्थी शामिल होंगे जिनका नाम नियोजन इकाई द्वारा प्रकाशित मेधा सूची में दर्ज है। इन अभ्यर्थियों काउंसलिंग में अपने सभी शैक्षणिक या योग्यता से संबंधित प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने हैं। इसके अलावा पहचान के लिए फोटोयुक्त पहचान पत्र भी प्रस्तुत करना है। नियोजन इकाई के नियोजन इकाइयों के तैनात कर्मी प्रमाण पत्र व कागजात की जांच करेंगे। काउंसलिंग की प्रक्रिया के संबंध में डीओ, डीपीओ स्थापना ने पत्र जारी कर प्रतिनियुक्त कर्मियों व अधिकारियों को भी कई निर्देश दिए हैं। काउंसलिंग की प्रक्रिया संपन्न होने के बाद अभ्यर्थियों की चयन सूची जारी की जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं समस्या निदान के लिए पहल सिंधवलिया संवाददाता यात्रा कार्यक्रम के तहत रविवार को, खैर ये दूसरा न्यूज़ है, इस पे न्यूज़ पे आपको जाना नहीं है और चलते हैं डॉक्यूमेंट को लेकर। यहाँ पे देख सकते हैं एआईयू से मान्यता प्राप्त विदेशी डिग्री ही शिक्षक नियुक्ति के लिए मान्य। राज्य में शिक्षक बहाली समेत अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं में विदेशी यानी कि खासकर नेपाल के विश्वविद्यालयों से ली गई डिग्री को लेकर अक्सर संशय की स्थिति बन जाती है। इसके मद्देनज़र सामान्य प्रशासन विभाग ने एक विशेष आदेश जारी किया है। इसमें नेपाल समेत किसी भी विदेशी संस्थान से प्राप्त सिर्फ वही डिग्री मान्य होगी जिसकी मान्यता एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी यानी कि एआईयू से प्राप्त है। एआईयू से मान्यता प्राप्त सभी तरह की विदेशी या देशी शिक्षण संस्थानों की डिग्री बिहार सरकार में नियुक्ति के लिए मान्य होगी। बिना एआईयू की मान्यता वाली डिग्री या उपाधि मान्य नहीं होगी। नेपाल के काठमांडू स्थित त्रिभुवन विश्वविद्यालय से प्राप्त डिग्री या डिप्लोमा प्रमाण पत्रों और नेपाल सरकार की तरफ से आयोजित विद्यालय परित्याग परीक्षा की यूपीएससी पहले ही मान्यता दे चुका है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय से संबंधित अधिसूचना पहले ही जारी कर चुका है। बिहार में इस मामले को लेकर काफ़ी समय से जिस जिस चल रही है। अब राज्य सरकार ने भी एनआईयू से मान्यता प्राप्त नेपाल समेत सभी विदेशी डिग्री को मान्यता दे दी है। यानी जिन विदेशी संस्थानों की डिग्री को एआईयू की मान्यता मिली हुई है, उन सभी डिग्री को बिहार में भी मान्य माना जाएगा। सामान्य प्रशासन विभाग के स्तर से इस आदेश के जारी होने के बाद राज्य में विदेशी डिग्री को लेकर चल रही संशय की स्थिति समाप्त हो गई है। सत्यापन के आधार पर बनेगी अंतिम मेधा सूची, क्या है वो देख लेते हैं। ये खबर मुजफ्फरपुर से छप के आ रही है और वरीय संवाददाता के द्वारा इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि प्रमाण पत्र सत्यापन में आने वाले अभ्यर्थियों के आधार पर ही हाई स्कूल और प्लस टू बहाली की अंतिम मेधा सूची बनेगी। जो अभ्यर्थी प्रमाण पत्र सत्यापन नहीं आएंगे उन्हें बहाली के दावे से बाहर कर दिया जाएगा। जिले में हाई स्कूल और प्लस टू बहाली को लेकर औपबंधिक मेधा सूची पर आपत्ति लेने को सोमवार को अंतिम दिन है। बहाली के लिए औपबंधिक सूची पहले ही जारी की जा चुकी है। चार जुलाई तक इस पर अभ्यर्थियों से आपत्ति लेने का कार्यक्रम जारी किया गया था। डीपीओ माध्यमिक इफ्तेर इफ्तिखार इफ्तिखार खान ने बताया कि औपबंधिक सूची के आधार पर इस बार अंतिम मेधा सूची और चयन सूची नहीं बनेगी। अभ्यर्थियों को इस संबंध में निर्देश दिया गया है। प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। इसमें सभी शैक्षणिक और प्रशासनिक प्रमाण पत्र के साथ अभ्यर्थियों को आना है। जिस अभ्यर्थियों को अपना डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट के साथ आएंगे काउंसलिंग कराने के लिए और उसमें प्रमाण पत्र का सत्यापन किया जाएगा। इसमें आने वाले अभ्यर्थियों और उनके प्रमाण पत्र सही होने के आधार पर ही अंतिम मेधा सूची बनेगी। इसके बाद रिक्ति के अनुसार अंतिम मेधा सूची के अभ्यर्थियों को चयनित सूची बनेगी। जिला परिषद नियोजन इकाई के माध्यमिक में सात सौ तेरह व प्लस टू में दो सौ सत्तावन आवेदन आए हुए हैं। डीपीओ ने कहा है कि रविवार तक एक भी आपत्ति विभाग को प्राप्त नहीं हुई है। सोमवार तक अगर आपत्ति नहीं आती है तो इसी औपबंधिक सूची पर अभ्यर्थी प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए बुलाए जाएंगे। बाद में अभ्यर्थियों के आपत्ति के दावे को स्वीकार नहीं किया जाएगा। कोर्ट के आदेश पर अभ्यर्थियों से लिया गया था नया आवेदन। डीपीओ ने कहा है कि हाई स्कूल और प्लस टू बहाली को लेकर वर्ष 2019 में ही आवेदन लिया गया था। बाद में हाईकोर्ट ने ट्रेनिंग के साल को इसमें शामिल करने का आदेश दिया। इसके आधार पर 28 अप्रैल से 27 मई तक अभ्यर्थियों ने नया आवेदन लिया गया। नए आवेदन के तहत हाई स्कूल में महज तीस और प्लस टू में सात ही आवेदन आए हैं। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। ऐसे ही और अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।